तो किसी ने कहा कि जिसे पीआर भरा इंटरव्यू समझा था वो निहायती फर्जी निकला, और जिसे बता रहे थे इनोसेंट उसी का भाई चरसी निकला। नमस्कार, मैं हूं रौनक और ये शुरू हो चुका है FunTantra. सुशांत सिंह के केस में Narcotics Control Bureau ने rhea chakraborty के भाई Showik Chakraborty को गिरफ्तार किया, साथ में Samuel Miranda भी पकड़े गए। ताज़ा रुझानों से ये साफ है कि बात निकली है तो बहुत दूर तलक जाएगी और लाजिम है कि हम देखेंगे बकरे की अम्मा आखिर कब तक खैर मनाएगी। वैसे ये गिरफ्तारी हमारे शो का टॉपिक नहीं है, रिया भी हमारे इस वीडियो का टॉपिक नहीं है। हमारे इस वीडियो का टॉपिक है आप, हमारे देश की जनता, जो जब ठान लेती है तो किसी घटना के ढाई महीने बाद भी इंसाफ मिलते दिखना शुरू हो जाता है। सुशांत की मौत के दिन से ही आत्महत्या, डिप्रेशन, नेपोटिज्म वाली कहानियां चलने लगी थी। ऐसा लगने लगा था मानो जो टीवी पर सुशांत केस से जुड़े हुए लोग बोल रहे हैं वही सब सच है, लेकिन अंदर ही अंदर एक आवाज हम सब महसूस कर पा रहे थे कि ना, जो टीवी पर चल रहा है ये पूरा सच तो नहीं है और कुछ तो है जो छिपाया जा रहा है। अगले एक महीने तक सुशांत को इंसाफ दिलाने के लिए लड़ाई आप सब ने लड़ी। रोज सोशल मीडिया पर justice for SSR, CBI for Sushant ये ट्रेंड होने लगा। दिन, हफ्ते, महीने भर मीडिया भी इग्नोर करता रहा, लेकिन आप सब ने हार नहीं मानी। एंड फाइनली आप सबके प्रेशर ने मीडिया को मजबूर कर दिया कि वो आपकी आवाज अपने प्राइम टाइम से उठाए, और उसके बाद जो हुआ वो पूरे देश ने देखा, इनफैक्ट अब तक देख रहा है। चौदह जून से लेकर अगले दो महीनों तक महाराष्ट्र की पुलिस और वहां की सरकार टाल मटोल करती रही, इस केस को सुसाइड बताती रही और कोई भी साक्ष्य देश के सामने नहीं रख सकी। हाँ, इस बीच बिहार पुलिस से उनके बर्ताव ने यह जरूर साबित कर दिया कि यह केस इतना सीधा नहीं है जितना महाराष्ट्र प्रशासन के अब तक के बयानों से लग रहा था। बीस अगस्त को CBI मुंबई पहुंचती है और मात्र दो हफ्तों में यानी चार सितंबर को रिया का भाई शौविक अरेस्ट हो जाता है। अब पब्लिक यही सवाल पूछ रही है कि क्या इसी डर से महाराष्ट्र में एक खास पार्टी के नेता लोग CBI जांच के खिलाफ बयान दे रहे थे? क्या इस डर से बिहार पुलिस के अफसरों को क्वारंटीन करके उन पर प्रेशर बनाया जा रहा था? खैर, अब जब गिरफ्तारियों का मुहूर्त शुरू हो ही गया है तो इन रुझानों से साफ है कि बात निकली है तो बहुत दूर तलक जाएगी और बकरे की अम्मा आखिर कब तक खैर मनाएगी। वेल, अम्मा से याद आते हैं अब्बा भी, तो कुछ लोग ये भी कहते हुए पाए गए कि मुंबई उनके अब्बा हुजूर की है और वो कंगना को मुंबई नहीं आने देंगे। इसके जवाब में कंगना कह रही है कि <laughs> मतलब वो मुंबई आके रहेंगी, जो उखाड़ना है उखाड़ लो। पर इस मुद्दे पर हम बस इतना ही कहना चाहेंगे कि ये मुंबई हम सब की है और हम सब इस मुंबई के हैं। मुंबई हर उस आदमी की है जिसका आंसू, खून, पसीना मुंबई की मिट्टी में है। मुंबई हर उस आदमी की है जो देश के कोने कोने से इस शहर में आया और इस शहर से मिले प्यार से वापस पूरे देश और दुनिया पर छाया। मुंबई हर उस आदमी की है जिसने यहाँ हुए बॉम्ब ब्लास्ट में किसी अपने को खोया है। मुंबई उस तुकाराम ओंबले की है जो निहत्थे ही ए के फोर्टी सेवन लिए कसाब से भिड़ गए थे। मुंबई उन मेजर संदीप उन्नीकृष्णन की भी है जो आखिरी सांस तक हमारे लिए लड़े थे और शहीद हो गए। मुंबई एंटीलिया वालों की भी है तो मुंबई धारावी वालों की भी है। मुंबई डब्बा वालों की भी है तो मुंबई रोजगार के लिए आए लाखों गांव वालों की भी है। और मुंबई इसी शहर में ऑटो चलाने वाले भैया की भी है। मैं तो यही कहूंगा कि मुंबई को मुंबई ही रहने दो। ये शहर समंदर को थाम के रखता है, इसे यूं ही अपने ढंग से बहने दो, क्योंकि मुंबई इसकी भी है उसकी भी है। मुंबई सिर्फ आपकी नहीं है।
सभी ने सींची है यहाँ की मिट्टी पसीने से, मुंबई किसी के। जी हाँ, थैंक यू वेरी मच. मैं क्या कहते कहते रुक गया वो अगर आप समझ गए हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी अपना ख्याल रखिए, ये वीडियो पसंद आई तो ज़रूर शेयर करिए, हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिए। थैंक यू वेरी मच, जय हिंद।